हे गाइस व्हाट्सअप तो आज हम कंप्यूटर का लेक्चर नंबर थर्टीन कर लेंगे। हमने लास्ट लेक्चर पे जो मेमोरी थी सेकेंडरी मेमोरी सारा कुछ हमारा कंप्लीट हुआ मेमोरी के रिलेटेड भी। तो आपके इनपुट डिवाइसेस भी हुए मेमोरी स्टोरेज जो भी चीज़ें थे वो सारे हुए। यानी कि हार्डवेयर का कंपोनेंट आप लोगों का कंप्लीट हुआ। अब सॉफ्टवेयर करने जाएँगे। देखिए, मैं आपको एक बात यहाँ पे डिस्कस करना चाहता हूँ कि चूँकि आपके सिलेबस में मार्क्स में बहुत कर्टेलमेंट हुई है, थर्टी मार्क्स से टेन मार्क्स ही रहे हैं, रिड्यूस हुआ है नंबर बहुत, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अब बोल्ड बोल्ड टॉपिक ही पढ़ ले। पढ़ना तो सारा कुछ है हमें, लेकिन अब उतना डीप आप पढ़ पढ़ोगे कंप्यूटर को आ, उस हिसाब से पढ़ोगे जिस हिसाब से आपके मार्क्स होंगे, ठीक है ना। इससे पहले हम इस पे बहुत सारे लेक्चर्स लगाते थे, लेकिन अब एज पर डिमांड जो है वैसे ही हम लेक्चर्स प्रिपेयर कर लेंगे, ठीक है ना। तो Computer Software की ये मत सोचो कि हम कोई पार्ट छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे हम कोई भी पार्ट नहीं, हम हर एक चीज़ डिस्कस कर लेंगे, बट जितना आपके लिए ज़रूरी है उतना ही हम कर लेंगे। मैंने हालांकि बहुत एक्स्ट्रा इस पर लिखा है, ठीक है, अब उतना एक्स्ट्रा भी नहीं कि आपके लिए वो अननेसेसरी हो जाएगा और आपको मास्टर्स नहीं करना कंप्यूटर साइंस में, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं Computer Software. जब भी हमने सॉफ्टवेयर का टॉपिक देखा, हमने हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर पढ़ा, जब हमने हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर में हमने सॉफ्टवेयर देखा, क्या होता है सॉफ्टवेयर? सर सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का वो कंपोनेंट होता है जिसको हम टच नहीं कर सकते। सो यही मैंने यहाँ पे लिखा है, जिसने वो लेक्चर देखा होगा उसको सारी बातें यहाँ पे समझ आ जाएंगे कि इनटेंजिबल पार्ट है, ठीक है ना। इनटेंजिबल पार्ट मतलब कि हम इसको टच नहीं कर सकते, सॉफ्टवेयर को टच नहीं कर सकते। और पहले लेक्चर की दूसरे लेक्चर में मैंने अपने बता दिया आपको कि सॉफ्टवेयर मेनली बना हुआ होता है सेट ऑफ प्रोग्राम्स, यानी कि ये सेट ऑफ प्रोग्राम्स ही होता है या सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस ही होता है। किस तरह से ये कंप्यूटर को इंस्ट्रक्ट करता है वो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस सॉफ्टवेयर ही होता है, यानी कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शंस देता है किस तरह से आपको काम करना है। सो, वही मैंने यहाँ पे समझाने की कोशिश की है। सेट ऑफ कमांड्स बनाते हैं आपका सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, और सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन से बन जाता है सेट ऑफ प्रोग्राम्स, और जब बहुत सारे प्रोग्राम्स मिल जाते हैं या एक प्रोग्राम भी सॉफ्टवेयर बनाता है। कभी कभार आपके क्वेश्चन में डायरेक्टली आएगा सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस क्या होते हैं, वो भी सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है ना। कभी कभार एग्जामिनर मोर स्पेसिफिक होता है तब सेट ऑफ प्रोग्राम्स पूछता है। तो आप याद रखेंगे set of instructions, set of programs आपका सॉफ्टवेयर है। देखो अब सॉफ्टवेयर क्या होता है, यही collection of computer programs and related data that provide instruction for telling a computer what to do and how to do. Simply software collection of computer programs है और ऐसे रिलेटेड डेटा जो कंप्यूटर को बताते हैं कि आपको क्या काम करना है और कब काम करना है। यानी आप इस तरह से मानो कि आपके हार्डवेयर को एक्टिवेट करता है आपका सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर ही बताता है कि भाई आपको ये काम करना है। So a software is an interface between the user and computer hardware, ठीक है ना। यूज़र और कंप्यूटर हार्डवेयर के दरमियान जो इंटरफेस होता है वो सॉफ्टवेयर ही होता है। Software is responsible for controlling, integrating and managing the hardware components. तो सॉफ्टवेयर जो है रिस्पॉन्सिबल होता है कंट्रोल करना, उनको इंटीग्रेट करना, मैनेजमेंट करना उनकी, किसकी, हार्डवेयर कंपोनेंट्स की। यानी इन अदर वर्ड्स हम ये बता सकते हैं कि सॉफ्टवेयर डायरेक्ट करता है हार्डवेयर को कि आपको क्या काम करना है और कब काम करना है। इसीलिए इस पे सेटअप इंस्ट्रक्शंस होती है कि भाई चलो मेमोरी यूनिट आपका काम आया, ये कौन बताएगा? आपका सॉफ्टवेयर, ठीक है ना। तो अब आप लोगों ने देखा कि सॉफ्टवेयर मेन कंपोनेंट है, ठीक है ना, कंप्यूटर का, जो कि हर एक चीज़ को मैनेज करता है, कंट्रोल करता है, इंटीग्रेट करता है उन चीज़ों को। यानी ये सिंपली आप मानो कि ये कंप्यूटर की ही एक भाषा है, लैंग्वेज है कंप्यूटर को, यही काम करवाता है कंप्यूटर को, इसी पे इंस्ट्रक्शंस होती है और ये इंस्ट्रक्ट करता है कंप्यूटर को। अभी मैं सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात नहीं करता, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात नहीं करता, सिंपली मैं सॉफ्टवेयर की बात करता हूँ, ठीक है ना। तो यूज़र, यूज़र और हार्डवेयर के बीच में यह इंटरफेस होता है और यही बताता है हार्डवेयर को कि आपको कब और कहाँ कौन सा काम करना है। चलिए अब इसकी टाइप्स देख लेंगे। मेनली आप देखोगे ब्रॉडर, अगर आप ब्रॉडली इसकी टाइप्स देखोगे तो आपको हर जगह इसकी दो टाइप्स मिलेंगी, ठीक है ना। लेकिन इसको और इलाबरेट करने के लिए और अंडरस्टैंडेबल बनाने के लिए मैंने इसको तीन टाइप्स में क्लासीफाई किया है। एक वो टाइप सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। वेट, ये जो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है यह एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के ही अंडर आता है, बट इसको तो और भी इलाबरेट करने के लिए और भी आसान बनाने के लिए मैंने इसको सेपरेट टाइप पे रखा। अब डायरेक्टली हम आ जाएंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर पे। क्या होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर? सिस्टम सॉफ्टवेयर ये मैनेज करता है तमाम आप लोगों के इंटरनल रिसोर्सेज जो होते हैं कंप्यूटर के, जो भी इंटरनल रिसोर्सेज है कंप्यूटर का, जो भी, जो हमने देखा ना हार्डवेयर को मैनेजमेंट, यानी कि इनपुट आउटपुट तमाम पेरिफेरल डिवाइसेस को यही कंट्रोल करता है, तमाम इंटरनल रिसोर्सेज को मैनेज करता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। नाम से ही पता चलता है कि ये पूरे सिस्टम को चलाता है। पूरे सिस्टम को कौन चलाता है? आपका system software. Control and coordinate the hardware and other application software. In softwares को भी कोऑर्डिनेट करता है, इनकी एक्टिविटीज़ को, हार्डवेयर की एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है, कोऑर्डिनेट करता है कौन? System software.
और एक बात, communicates with the hardware devices, ठीक है, जो भी हार्डवेयर डिवाइसेस है उसके साथ कम्युनिकेट कौन करता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर की चलो भाई आपको इनपुट देना है, चलो इसका प्रोसेसिंग खत्म हुआ, ये सारा आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर ही बताता है। अब इसको आउटपुट में कन्वर्ट करना है, ये कंप्यूटर को कौन बताता है? ये कंप्यूटर को यही सॉफ्टवेयर बताता है, system software. Okay, it connects, आपका जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है, it connects user with hardware, application software and utility software, यानी कि हार्डवेयर और सॉफ्ट सिस्टम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और यूज़र, इनकी इंटरैक्शन कौन करवाता है? System software. अगर सिस्टम सॉफ्टवेयर होगा, यूज़र इनके साथ इंटरैक्ट नहीं कर सकता। कैसे हार्डवेयर के साथ यूज़र बताएगा कि इनपुट दे दो हार्डवेयर को, मेमोरी को बताएगा चलो आप, यानी कि खुद से हम नहीं बताते हैं, बल्कि एक लैंग्वेज होती है और उसी लैंग्वेज को हम सॉफ्टवेयर बोलते हैं, और जो सिस्टम को रन करती है उस लैंग्वेज को, उस प्रोग्राम को हम सिस्टम सॉफ्टवेयर बताते हैं, ठीक है ना। इसको आराम से अच्छे से समझना, ठीक है। It connects user with the hardware, ठीक है ना। और जब कंट्रोल करता है कंप्यूटर के ऊपर, इंस्ट्रक्शन चलाता है कंप्यूटर के ऊपर, इसीलिए इसको कंट्रोलर ऑफ कंप्यूटर भी बताते हैं। किसको बताते हैं? आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर को। लेस नोटिस्ड बाय यूजर, ये क्या होता है? ये एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन आ, आ सकते हैं, इसलिए मैंने इनको पॉइंट पे लिखा है। It is less noticed by user. Suppose एक बात बोलूँ मैं आपको, फिलहाल आप सिस्टम सॉफ्टवेयर की एक एग्जांपल ले लो, ऑपरेटिंग सिस्टम, जो कि मेन सिस्टम सॉफ्टवेयर है। बाकी भी कुछ सिस्टम सॉफ्टवेयर है, उनको डिस्कस करना है, हर चीज़ को हमें डिस्कस करना है, लेकिन मेनली आप ऑपरेटिंग सिस्टम की ही अगर बात कर लोगे, अपने मोबाइल एंड्रॉयड फ़ोन्स की बात कर लोगे, जो उन पर एंड्रॉयड होता है वो इसका सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। आप इसको बहुत लेस नोटिस करते हो, आप उस वक्त इसको नोटिस करते हो जब आप स्विच ऑन करते हो आपका, फिर लिख के आता है एंड्रॉयड, ठीक है ना। तो बिल्कुल कम नोटिस होता है, यूज़र इसको कम नोटिस करता है। इसको ज़्यादा काम किसके साथ होता है? सिस्टम के साथ ही, ओके। और इट मेक्स कंप्यूटर फंक्शनल, क्योंकि तमाम इंस्ट्रक्शन यही बताता है कंप्यूटर को कि क्या करना है, किस तरह से करना है, सारे ऑपरेशन तक ले जाता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर। लेकिन यूज़र इसको कम नोटिस करता है। यूज़र किस चीज़ को ज़्यादा नोटिस करता है? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को, जहाँ पे वो काम करता है, रियल काम करता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है सर? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होता है जिसको हम end use program, end user program भी बोलते हैं, एंड यूज़र प्रोग्राम्स, ठीक है ना, एंड यूज़र प्रोग्राम्स या एप्लीकेशन प्रोग्राम। ये सिंपली बात यह है कि यहाँ पे इंसान क्या करता है, रियल वर्क करता है। सपोज मैं बात करूँ एम एस वर्ड की, एक एप्लीकेशन या कोई भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ले लो आप, कोई गेमिंग सॉफ्टवेयर ले लो, ठीक है ना, जहाँ पे आप डायरेक्टली फंक्शन करते हो, वो आपको फॉर एग्जांपल आपका व्हाट्सएप है, ये भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ये आपको बहुत नोटिस करते हो, आप दिन में सौ बार इसको नोटिस करते हो, हाँ व्हाट्सएप है, ठीक है ना। लेकिन जो सिस्टम सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको कम नोटिस करता है यूज़र। सो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में इसको एंड यूज़र प्रोग्राम भी बोला जाता है। इसमें क्या होता है, helps user to perform single or multiple tasks, ठीक है ना। हम एक या एक से ज़्यादा भी काम कर सकते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में। लेकिन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है it is designed for specific use, किसी स्पेसिफिक यूज़ के लिए बनाया जाता है। व्हाट्सएप बनाया गया है चैटिंग के लिए, ठीक है ना, कुछ पर्पस रखे इसमें स्पेसिफिक यूज़ के लिए, ठीक है ना। और application designed for specific use और application enable the user to interact with the computer. और यहाँ पे रियल वर्क होता है, यहाँ पे रियल वर्क आप डायरेक्टली, इसीलिए एंड यूज़र प्रोग्राम बोला जाता है, क्योंकि हम इसी पे ही काम करते हैं, इसी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के थ्रू ही हम किसी आ, आ, किसी एप्लीकेशन में काम कर सकते हैं, ठीक है ना। जो भी या गेम खेल सकते हैं या कोई चीज़ लिख सकते हैं, वो थ्रू एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ही करते हैं। उसके बाद यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का ही एक सब पार्ट है ये। Utility software helps user in maintaining in the maintenance task. Simply नाम से ही पता चलता है कि मेंटेनेंस के लिए ये काम आता है। जैसे सिंपली मैं आपको बात बताऊँ एंटीवायरस का, ठीक है। एंटीवायरस जो है आप लोगों का यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, क्योंकि ये मेंटेन सिस्टम को मेंटेन करने में हमें मदद करते हैं, ठीक है ना। या वो क्लीनर वलीनर जो भी चीज़ होते हैं हमारे मोबाइल पे भी होते हैं, उन सबको हम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर बताते हैं। और एक बात इससे याद रखेंगे आप लोग, this utility software it is loaded during the installation of system software. और ये किस में हेल्प करता है, helps user in disk formatting, data compression, scanning for viruses etcetera, यानी कि आपके सिस्टम को मेंटेन करने के लिए यूटिलिटी सॉफ्टवेयर काम में आता है। अब चलो हम डिटेल में पढ़ लेंगे इन सब चीज़ों को। पहले हम सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या क्या हो इस पे आते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर्स में, उन चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहली बात सिस्टम सॉफ्टवेयर्स में जो आपका मेन सॉफ्टवेयर है सिस्टम सॉफ्टवेयर, वो है ऑपरेटिंग सिस्टम। और ये आपको अलग से भी पढ़ना है, इसलिए थोड़ा डिटेल में पढ़ लेंगे आप लोगों का ऑपरेटिंग सिस्टम। अब देखो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, ये भी प्रोग्राम है that acts, क्योंकि सॉफ्टवेयर है तो प्रोग्राम हो ही सकता है ये। It is a program that acts as an interface between a computer user and computer hardware. Okay, ऊपर पढ़ा हमने सिस्टम सॉफ्टवेयर में किस तरह से ये इंटरफेस होता है। It performs all basic tasks and controls the peripheral devices. Peripheral devices आपके इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। ऊपर हमने इसका अब फंक्शन भी आप पढ़ोगे कि ये कि ये डिवाइस मैनेजमेंट में भी काम में आता है ऑपरेटिंग सिस्टम। सो सिंपली बात है कि बेसिक टास्क तो परफॉर्म करता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम और पेरिफेरल डिवाइसेस जैसे कि आपका डिस्क ड्राइवर्स है, ठीक है ना, प्रिंटर्स है, उनको भी कंट्रोल करता है और उनके एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट भी करता है। Operating system is the manager of all system resources, okay, internal resources का मैनेजर होता है। क्या मैनेजमेंट इस करता है, आइए देखेंगे। Number first is memory management. आपको बस इन चीज़ों को याद रखना है, ठीक है ना। थोड़ा मैंने एडिशनल ये भी बताया, इन चीज़ों को भी बताऊंगा। मेनली आपको ये बताना है मेमोरी मैनेजमेंट प्रोसेस, इन चीज़ों को आपको याद रखना है, यानी कि आपको सिर्फ ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन आपको याद रखना है। इस पोर्शन को और भूल भी जाओगे तो don't worry. चलिए फिर memory management, process management, device management, file management, storage management, security, job accounting, ठीक है ना, कंट्रोल सिस्टम परफॉर्मेंस या error detecting aids, coordination between other software and the users. क्या आपका system software, sorry operating system जो होता है ये मेमोरी मैनेजमेंट भी करता है, ठीक है ना। Process of controlling coordinating computer memory, computer memory को कंट्रोल करता है, कोऑर्डिनेट करता है कौन, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है ना। यानी कि एडिट डिलीट वगैरह मेमोरी को करना ऑपरेटिंग सिस्टम का ही काम है। प्रोसेस मैनेजमेंट यानी कि प्रोसेस किस तरह से करेगा आपका कंप्यूटर, ये कंप्यूटर को एलोकेट यानी कि प्रोसेसर को एलोकेट करता है, प्रोसेस एलोकेट करता है प्रोसेसर को, allocate the process to a processor, ठीक है ना, और allocate the processor to a process, ठीक है ना, प्रोसेस को ही एलोकेट करता है आपके सीपीयू को, and deallocate the process when process is no longer essential. और जब इसको लगता है कि अब इस प्रोसेस की कोई ज़रूरत नहीं तो सीपीयू से डी एलोकेट करता है कि भाई सीपीयू अब आपको इसके ऊपर काम नहीं करना है, यानी कि मैनेजमेंट करता है, मैनेज करता है प्रोग्राम्स को, कौन, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। उसके बाद डिवाइस मैनेजमेंट बताने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को कंट्रोल करता है, इसको इनपुट आउटपुट कंट्रोलर भी बोलता है। इस बात को याद रखो, आ, आपका operating system it is also known as input output controller. File management भी करता है, इसी तरह जिस तरह से प्रोसेस मैनेजमेंट करता है फाइल मैनेजमेंट भी करता है, एलोकेट करता है, डी एलोकेट करता है रिसोर्सेज को। Storage management, it provide secondary storage to backup main memory, okay. Security controls unauthorised access programs, ठीक है ना। जॉब अकाउंटिंग, अकाउंटेंट का काम करता है, track of time and resources, okay, control system performance, error detecting aids और कोऑर्डिनेशन करता है विथ अदर सॉफ्टवेयर्स। और एक बात इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, आपका जो कंप्यूटर है, computer can not boot without operating system. इस चीज़ को आप याद रखो, मैं भी एमसीक्यू आ सकता है यहाँ से। Computer can not boot, even booting नहीं कर सकते हम ऑपरेटिंग सिस्टम के बगैर। अब types of operating system, ऑलमोस्ट आपको हर एक चीज़ पता होगी इनमें से। बैच ऑपरेटिंग सिस्टम हमने, मैंने आपको बताया किस तरह से काम करता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा इलाबरेट करके बताऊंगा, ठीक है ना। चूँकि मैंने आपको पहले ही बताया कि बहुत सारी कर्टेलमेंट है आपके मार्क्स में, तो मेनली हम मेन मेन जो इसके ऑपरेटिंग सिस्टम है उनको डिस्कस डिस्कस कर लेंगे। ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत भी नहीं और ज़्यादा हम इसको ऊपर से भी नहीं पढ़ सकते हैं, इन बिटवीन कहीं ना कहीं हमें इसको कवर करना है। चलिए बैच ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर लेंगे। ऑपरेटिंग सिस्टम बैच कैसा होता है, मैंने आपको पहले ही बताया। जब भी बैच ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, मतलब जब इसके पास, किसी कंप्यूटर के पास कोई बैच ऑपरेटिंग सिस्टम है और कोई जॉब आया, कोई टास्क आया कंप्यूटर को, कोई काम आया, तो बैच ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है, बैच इसमें काम करता है, यानी ये बैचेस बनाता है। Suppose A batch, B, C, D, in batches को वो अलग अलग से काम करता है, साइमल्टेनियसली काम नहीं कर सकता बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में computer. So user of batch operating system do not interact with computer directly, ठीक है ना। देखो क्यों नहीं कर सकता है ये यूज़र जो है बैच ऑपरेटिंग सिस्टम का, do not interact with the computer directly, ठीक है। देखिए सपोज, और ये ऑफलाइन होता है, offline device, user prepares his job on offline device like punch cards and submits it to the computer operator. एक सिंपल सी एग्जांपल दूंगा जिससे आप समझ लोगे। सपोज आपको कोई, मतलब आप जब बैंक पे जाते हो तो वहाँ पे आप ट्रांजैक्शंस करते हो, वो स्लिप कुछ भरते हो, ठीक है ना। तो वहाँ पे वो होता है सिस्टम पे ही, वो काम सिस्टम पे ही करते हैं, ट्रांजैक्शंस ऑनलाइन ही करते हैं वो, ठीक है ना। लेकिन आपका डायरेक्टली वहाँ पे इंटरेक्शन नहीं होता है उस सिस्टम के साथ, आप सिर्फ स्लिप भेजते हो। और ये जो यूज़ यहाँ पे जो ऑपरेटर होता है, कंप्यूटर ऑपरेटर, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर समझाता हूँ मैं आपको। कंप्यूटर ऑपरेटर आपकी ही ट्रांजैक्शन आई तो उसी वक्त इसको नहीं करेगा सिस्टम से, ठीक है ना। सिस्टम मतलब इसी उसी वक्त ही नहीं करेगा ये ट्रांजैक्शन, बल्कि वो वेट करता है कि ऐसे और भी ट्रांजैक्शंस आए, सिमिलर ट्रांजैक्शंस जब इसके पास एक साथ जमा हो जाएंगे तो इनका एक बैच बनाता है और एक साथ ट्रांजैक्शंस करवाता है, ठीक है ना। कुछ सिमिलरिटीज देख रहा है, बैचेस बनाता है और फिर काम होता है। सिंपली बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या होता है, कंप्यूटर बैचेस में काम करता है और जब बैचेस में काम करता है तब सीपीयू आइडल रहता है, ठीक है ना। क्योंकि एक बैच उठाया कंप्यूटर ने, सपोज बैच एक यहाँ पे कंप्यूटर का सिस्टम है, बैच ए इसके पास जॉब आया, तो जब तक ना ये बैच ए को ख़त्म कर लेगा, इसका काम ख़त्म कर लेगा, तब तक बी बैच नहीं उठाता है कंप्यूटर। तो इस बीच यानी कि जब इनपुट आया उसको आउटपुट में ट्रांसफ़र कर, जब आउटपुट में ट्रांसफ़र होता है तब सीपीयू, जब इसने प्रोसेसिंग ख़त्म की, अब आउटपुट इसको यानी कि आउटपुट में ट्रांसफ़र होता है, तब जो टाइम रहता है वो आइडल रहता है सीपीयू के पास। इसीलिए हम बोलते हैं कि बैच ऑपरेटिंग सिस्टम में सीपीयू आइडल रहता है, ओके। सो इसकी एग्जाम्पल यूनिक्स, ठीक है, नेफ्ट, ये इसकी एग्जाम्पल है। डिसएडवांटेजेस क्या है कि इंटरेक्शन नहीं होती है यूजर और जॉब की। Speed of process is slow. क्यों नहीं होगी स्लो? क्योंकि बैचेस में कंप्यूटर काम करता है। पहले एक हमें वेट करना है, पहले एक बैच खत्म हो जाएगा, वेट करना है तब तक, फिर नेक्स्ट बैच आ जाएगा, ठीक है ना। So CPU is in idle condition, CPU इसमें आइडल बैठता है। नेक्स्ट ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर लेंगे, मल्टी प्रोग्रामिंग, ठीक है। Multi programming operating system, user can execute several programs simultaneously. यहाँ पे यूजर बहुत सारे प्रोग्राम्स, बहुत सारे प्रोग्राम्स एक साथ कर सकता है साइमल्टेनियसली। तो इस वजह से CPU come it keeps on processing, CPU को यहाँ पे आइडल रहने की गुंजाइश नहीं, क्योंकि एग्जीक्यूट करता है सेवरल प्रोग्राम साइमल्टेनियसली आपका सिस्टम। सो सीपीयू यहाँ पे प्रोसेस्ड रहता है, प्रोसेसिंग मोमेंट में रहता है। डिसएडवांटेज क्या है? Waiting time for the job is high. यहाँ पे मल्टी प्रोग्रामिंग में क्या होता है, जॉब के जो वेटिंग टाइम होता है, वेटिंग क्योंकि बहुत सारे काम एक साथ करता है, तो waiting time for the job is high, complete होने में थोड़ा टाइम लगता है। Time sharing multitasking operating system, it is a technique which enables many people. देखो इस बात को समझो, यहाँ पे टाइम शेयरिंग या मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, मैंने आपको पहले ही बताया टाइम शेयरिंग में क्या होता है, अपना अपना टाइम ओके कंप्यूटर इनमें देता है, मतलब डिवाइड करता है अपना अपना टाइम की इसको इतना टाइम दूंगा, इसको इतना टाइम दूंगा। सो टाइम शेयरिंग में काम होता है, या मल्टीटास्किंग में, क्योंकि बहुत सारे काम एक साथ करता है, मल्टीटास्क करता है। It is a technique which enables many people located at various terminals to use a computer, ठीक है ना। So to use a computer system, यहाँ पे कंप्यूटर सिस्टम है, ये सिस्टम है यहाँ पे, ठीक है ना। At the same time CPU executes multi-programming by switching among the programmers. इसको logical extension of multi programming भी बोला जाता है आपके टाइम शेयरिंग में। इसमें क्या करता है सीपीयू जो है, सपोज देखो यहाँ पे एक टास्क आया, दूसरा टास्क, तीसरा टास्क, चौथा टास्क, ठीक है ना, यानी कि जो भी टास्क यहाँ पे आए, सीपीयू क्या करता है, मल्टीपल प्रोग्राम्स एग्जीक्यूट करता है by switching among the programs. Suppose इसने ये प्रोग्राम उठाया, थोड़ा स्लो हुआ, ये इस प्रोग्राम को शिफ्ट कर लेगा, अपना टाइम इस पे डाइवर्ट करेगा, फिर इस पे, फिर इस पे, कुछ ऐसे ही सीपीयू काम करता है। यहाँ पे भी, यहाँ पे भी सीपीयू आइडल नहीं रहता। स्विचिंग अमंग द प्रोग्राम्स, जैसे कि लाइनक्स, ठीक है ना। इसकी डिसएडवांटेज है less reliability, problems of data communication. इतना आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं, बस आप सिर्फ याद रखो टाइम शेयरिंग का दूसरा नाम मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम। यहाँ पे क्या करते हैं, ये एक्सटेंशन है, लॉजिकल एक्सटेंशन है मल्टी प्रोग्रामिंग का, ठीक है ना।
यहाँ पे बहुत सारे बहुत सारे, ये एक टेक्निक है जहाँ पे बहुत लोग कहीं पे भी टर्मिनल, किसी भी टर्मिनल पे अगर बैठेंगे to use a system, to use a computer system at the same time, एक साथ वो कंप्यूटर सिस्टम को यूज़ कर सकते हैं। तो कल हम इंशाल्लाह देखेंगे इन चीज़ों को, distributed operating system, real time operating system क्या होता है, उन चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे और कुछ एक्स्ट्रा भी कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद हम आ जाएंगे ऑपरेटिंग सिस्टम, विंडोज़ वगैरह, उन सब चीज़ों को हम डिस्कस कर लेंगे। मुझे नहीं लगता था कि ये करवाने थे आप लोगों को, ये मतलब बैच ऑपरेटिंग सिस्टम इतना डिटेल पे नहीं जाना था, लेकिन सिलेबस की रिक्वायरमेंट है तो हम थोड़ा कर लेंगे, ठीक है ना, क्योंकि मार्क्स बहुत कम है। आप इस पे भी अगर खो बैठेंगे तो आपका सिलेबस नहीं हो जाएगा कवर, बाकी पे आपको टाइम अपना बराबर इक्वली देना है। Okay, thank you very much, thanks a lot.